हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है hindi AV Notes के यूट्यूब चैनल पर। और ये है लाभ और हानि का भाग पाँच, और इससे पहले हम भाग चार बना चुके हैं, मतलब चार भाग में हम लाभ और हानि की वीडियोस बना चुके हैं, जिन्हें आप जाके देख सकते हैं हमारे चैनल पर, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक हैं, आप जाके देख सकते हैं। और काफ़ी तरह के सवाल हमने उन सब वीडियोस में करा दिए हैं, चार वीडियोस में। बाकी जो भी जितने भी तरह के सवाल बनेंगे और वो भी आगे की वीडियोस में आ जाएंगे। वैसे मैंने मोस्टली सवालों को कवर करने का प्रयास किया है। चालीस लगभग चालीस पैंतालीस तरह के सवाल हैं जो कि लाभ और हानि से बनते हैं, मैंने सारे ही कवर करने का प्रयास किया है। अब ये वाला जो वीडियो है ये आगे का पार्ट है, पांचवा भाग। इससे पहले जितने भी तरह के सवाल थे पुराने पेपरों में से मैंने उठा उठा के आपको बताया। चलिए अब आगे देखते हैं। और हाँ, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ हैं आप समय पर देख सकें। और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन जो आए चैनल से वो आपको मिल सके और आप उससे रिलेटेड जो भी मैं सामग्री डालूंगा चैनल पे वो आपको मिल सके। तो चलिए सवाल लेते हैं। पहला, एक व्यक्ति ने दो वस्तुएं प्रत्येक अड़तालीस सौ रुपये में खरीदी और एक को उसने पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचा। अब वह दूसरी को कितने प्रतिशत हानि पर बेचे कि उसे कोई लाभ या हानि ना हो। इससे पहले कि मैं इस सवाल को बताऊं, इससे रिलेटेड एक सवाल आ, मैंने पिछले वाले वीडियो में कराया था लास्ट में, वो ये सवाल था। एक व्यक्ति ने दो वस्तुएं अड़तालीस सौ रुपये में खरीदी, एक को पच्चीस प्रतिशत लाभ पर तथा एक को पच्चीस प्रतिशत हानि पर बेचा। यदि वस्तुओं के विक्रय मूल्य बराबर हों तो कुल लाभ हानि कितनी होगी। इसका मैंने फॉर्मूला वगैरह सब कुछ उसमें बताया था। लेकिन ये जो सवाल था इसमें देखिए यहाँ पे विक्रय मूल्य बराबर थे, ठीक है, और दूसरी बात अड़तालीस सौ रुपये में दोनों वस्तुएं खरीदी थी, ये अंतर था। और ये दूसरी तरह का सवाल है, यहाँ पे प्रत्येक वस्तु को अड़तालीस सौ रुपये में खरीदा, यानी कि क्रय मूल्य समान है, ठीक है, और उस वाले सवाल में विक्रय मूल्य समान था। तो इस सवाल को कैसे करेंगे, एक व्यक्ति ने दो वस्तुओं को प्रत्येक को अड़तालीस सौ रुपये में खरीदा और उसने एक को पच्चीस प्रतिशत लाभ पर बेचा, दूसरे को कितने प्रतिशत हानि पर बेचे कि कोई लाभ या हानि ना हो। अब जहां देखिए क्रय मूल्य समान होता है, यहाँ पे क्रय मूल्य जो है वो उतना है अड़तालीस सौ दोनों का। अब जब क्रय मूल्य समान है और एक को पच्चीस प्रतिशत लाभ पे बेच दिया है तो दूसरी को जाहिर सी बात है पच्चीस प्रतिशत हानि पे ही बेचना पड़ेगा, तभी उसी कंडीशन में ऐसा होगा कि लाभ और हानि कुछ भी नहीं होगा। सिर्फ यही एक वे है, ठीक है। ये इस तरह का सवाल है, बस आपको ये ध्यान रखना है, पिछले वाले सवाल में कंफ्यूज नहीं होना है। तो वो वीडियो जाके जरूर आप देख लीजिएगा, भाग चार में वो वीडियो दिया हुआ है मैंने, जाके वो सवाल जरूर समझ लीजिएगा एक बार। चलिए अगला सवाल लेते हैं।
तो वही सवाल है, दो वस्तुओं को दस दस हजार के समान क्रय मूल्य पर खरीदा जाता है। एक वस्तु को 25% के लाभ पर बेचा जाता है, दूसरी वस्तु को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचा जाए कि 20% का लाभ हो, कुल कुल मिला के 20% का लाभ हो। अब यहाँ पे ये दोनों चीजों की जो क्रय मूल्य है वो समान है, ठीक है। अब एक वस्तु को 25% लाभ पर बेचा जा रहा है, 25% लाभ यदि दस हजार का निकालें तो कितना बैठता है, पच्चीस सौ रुपये, ठीक है। अब ये दोनों चीजों की टोटल कीमत कितनी है, बीस हजार, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है कि कुल जो आपको लाभ होना चाहिए वो सिर्फ बीस प्रतिशत ही होना चाहिए भाई। तो अब हमें बीस हजार का, बीस हजार को बीस प्रतिशत अधिक मूल्य पे बेचना है ना, यानी कि जो कुल कीमत है, हमारा जो विक्रय मूल्य होगा उससे सिर्फ बीस प्रतिशत ही ज्यादा होना चाहिए, वही हमारा सही आंसर होगा। तो बीस प्रतिशत निकाल लेते हैं, देखें कितना होना चाहिए बीस प्रतिशत, ठीक है, चार हजार। यानी कि जो टोटल सामान बिकना चाहिए, यानी कि दोनों वस्तुएँ जो मिला के बिकनी चाहिए, चौबीस हजार में बिकनी चाहिए, ठीक। अब यहाँ ये चार हजार हमारे पास आ गया, ऑलरेडी एक वस्तु पे हम पच्चीस सौ का प्रॉफिट कमा चुके हैं और टोटल हमें प्रॉफिट कमाना है सिर्फ चार हजार। तो दूसरी वस्तु पे प्रॉफिट कितना हो गया, सॉरी कितना हो गया, पंद्रह सौ, यानी दूसरी वस्तु पे हमें सिर्फ पंद्रह सौ का ही प्रॉफिट कमाना है, ठीक है। अब दस हजार का पंद्रह सौ कितना परसेंट होगा, बस ये निकाल लीजिए। ये मैं कॉन्सेप्ट से आपको बता रहा हूं इसलिए थोड़ा लंबा जा रहा है सवाल, जाहिर सी बात है। कितना होगा, पंद्रह प्रतिशत, ठीक है। यानी दूसरी वस्तु को यदि वो पंद्रह प्रतिशत पे बेचे तो कुल जो लाभ होगा वो बीस प्रतिशत होगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। दो करों, कारों में से प्रत्येक को बराबर मूल्य पर बेचा जाता है। पहले पर दस प्रतिशत का मुनाफा तथा दूसरे पर पांच प्रतिशत की हानि होती है, तो कुल मिलाकर लाभ या हानि ज्ञात करें। अब देखिए यहाँ पे जो है विक्रय मूल्य बराबर है, ठीक है, लेकिन मुनाफा जो है एक पे हानि और एक पे लाभ है। इससे पहले जो मैंने सवाल बताया था जिसमें वो सिर्फ उसी सवाल के लिए वो फॉर्मूला था, वहां पे वो लागू हो रहा था, वो इसी तरह का सवाल था कि जिसमें विक्रय मूल्य समान था। वो पिछले वीडियो में आप जाके देख सकते हैं उस सवाल। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ क्या था सवाल, वो वाला वो वाला सवाल भी एक बार देख लेते हैं। वो सवाल था, यदि दो बैल में से प्रत्येक को पैंतालीस सौ पचहत्तर रुपये में बेचा गया हो तो एक पर पंद्रह प्रतिशत लाभ तथा दूसरे पर पंद्रह प्रतिशत हानि पे बेचा जाए तो प्रतिशत हानि कितनी होगी। तो सिर्फ इसी कंडीशन में जब लाभ और हानि बराबर हो तो उसमें ये वाला फॉर्मूला अप्लाई हो जाता है।
लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पे विक्रय मूल्य समान है ना, लेकिन यहाँ पर यहाँ पर कंडीशन अलग है। यहाँ पर दो कारों में से प्रत्येक को बराबर मूल्य पर बेचा जाता है, लेकिन पहले पहले पर 10% का मुनाफा और दूसरे पर 5% की हानि होती है। कुल मिलाकर हानि लाभ ज्ञात करें। तो इसके लिए दो तरीके हैं। पहला तो एक लंबा मेथड है जो कि आप कॉन्सेप्ट से निकालेंगे कि देखिए एक मान लीजिए कोई भी एक कीमत आप मान लेंगे दोनों की बराबर, कुछ भी मान लीजिए, मान लीजिए सौ ही मान लीजिए, दोनों को सौ रुपये में बेचा जाता है, तो इसका 110 परसेंट बराबर 100 हो गया और इसका 95 परसेंट बराबर 100 हो गया। तो इससे क्या होगा, दोनों का क्रय मूल्य निकल आएगा, 100 परसेंट करके दोनों का क्रय मूल्य निकल आएगा और फिर उससे आप प्रॉफिट और परसेंटेज जो, जो भी टोटल लाभ हानि होगी वो आप निकाल सकेंगे, क्योंकि जो टोटल विक्रय मूल्य होगा वो 200 होगा और टोटल क्रय मूल्य आपको आ जाएगा इनसे 100 परसेंट हंड्रेड परसेंट निकाल के टोटल क्रय मूल्य आ जाएगा और उसमें से आप घटा के निकाल लेंगे। तो ये तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, उससे एक आपको छोटा सा शॉर्टकट एक बता देता हूँ। इसका एक फॉर्मूला आप याद रखिए, hundred P minus L minus two P L upon hundred plus P hundred minus L. Loss को माइनस करना है, प्रॉफिट को प्लस करना है, प्रॉफिट में से लॉस को माइनस करना है, माइनस टू profit loss. ठीक है, अभी चलिए इससे कर लेते हैं। इस तरह का सवाल कभी भी आएगा, ये आपको फॉर्मूला अप्लाई कर देना है। इसमें अब रखते हैं hundred ten minus five minus two into five into ten upon hundred plus ten plus है यहाँ पे प्लस हंड्रेड माइनस फाइव बराबर में ही आएगा अब आपका टोटल बाद में करके four hundred upon two zero five. अब चूंकि ये पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं आ रहा है, इसलिए ये प्रॉफिट होगा। ठीक है, इस तरह के सवाल में आपको ये फॉर्मूला बिल्कुल रट लेना है, ये याद कर लेना है, तीन चार बार लिख लीजिए इसको, आपको याद हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। किसी वस्तु पर लाभ विक्रय मूल्य के 20% के बराबर है तो क्रय मूल्य पर कितना लाभ है ज्ञात करें। तो देखिए बहुत आसान है, मैं सबसे पहले विक्रय मूल्य को मान लेता हूं कि भाई सौ रुपया है विक्रय मूल्य। ठीक है, अब जब विक्रय मूल्य सौ रुपया हो गया ना, तो जो लाभ बीस प्रतिशत होगा, लाभ कितना होगा, विक्रय मूल्य का 20 प्रतिशत यानी 20 रुपया। और क्रय मूल्य कितना होगा? क्रय मूल्य होगा 100 माइनस ट्वेंटी, एटी रुपीज। अब ये क्या पूछ रहा है लास्ट में? क्रय मूल्य पर कितना प्रतिशत लाभ है। अब आपको पता ही है कैसे निकालते हैं, ठीक है, 25% लाभ होगा। ठीक, आसान सवाल था। चलिए अगला सवाल देखते हैं। किसी वस्तु का लागत मूल्य पर कितना प्रतिशत बढ़ाकर अंकित किया जाए कि उस पर दस, दस प्रतिशत छूट देने के बाद भी चौवालीस प्रतिशत का 44% का लाभ हो। अब मान लीजिए कि उस वस्तु का क्रय मूल्य सौ रुपया है। अब ये कह रहा है कि चौवालीस प्रतिशत का लाभ हो, ठीक, तो चौवालीस प्रतिशत का लाभ यानी कि एक सौ चौवालीस रुपए में वो बिकनी चाहिए वस्तु, ठीक है। अब ये कह रहा है दस प्रतिशत छूट देने के बाद किसी वस्तु को लागत मूल्य से कितना प्रतिशत बढ़ाकर अंकित किया जाए कि उस पर दस प्रतिशत छूट देने के बाद भी चौवालीस प्रतिशत का लाभ हो। अब मैं जो अंकित मूल्य है उसको फिर से हंड्रेड परसेंट मान ले रहा हूं, कुछ हंड्रेड परसेंट अंकित मूल्य है, ठीक है, और उस पे दस प्रतिशत छूट देने के बाद अंकित मूल्य कितना रह जाएगा? नाइन्टी परसेंट, तो नाइन्टी परसेंट बराबर एक सौ चौवालीस रुपया, ठीक। अब हंड्रेड परसेंट कितना होगा फिर? One forty four upon ninety into hundred, ठीक है, ये कटा इससे सिक्सटीन टाइम्स और यहाँ पे आया वन सिक्सटी, ठीक है। अब देखिए ये मैंने क्या माना था, इसका क्रय मूल्य सौ रुपया माना था ना, और ये आया वन सिक्सटी, तो कितना प्रतिशत बढ़ाकर अंकित किया? साठ प्रतिशत, ठीक है। ये तो हुआ थोड़ा सा कॉन्सेप्ट। अब मैं आपको बताता हूँ इसका शॉर्टकट क्या है, ठीक है। अब शॉर्टकट देखिए, आपको शॉर्टकट में कुछ भी नहीं करना है, बहुत आसान आसान सा शॉर्टकट है। यदि ऐसी इस तरह का सवाल हो, यदि किसी वस्तु का लागत मूल्य कितने प्रतिशत बढ़ाकर अंकित किया जाए कि 10 प्रतिशत छूट देने के बाद भी 44 प्रतिशत का लाभ हो, बहुत सीधे सीधे इसे उठाइए, सबसे पहले 10 ऐसे लिखिए, फिर इसे उठाइए प्लस करके 44 यहाँ पे लिखिए, अपॉन हंड्रेड में से फिर क्योंकि 10 प्रतिशत की छूट दी गई है इसको माइनस कीजिए इंटू हंड्रेड, देखिए क्या आता है, सिक्सटी परसेंट आता है ना। ये इसका शॉर्टकट है, ये कॉन्सेप्ट है, दोनों आपको समझना है, दोनों ध्यान में रखना है।
जिससे आप परीक्षा में एटलीस्ट सवाल करके आओ। चलिए अगला सवाल देखते हैं। चीनी तथा पानी के 12 लीटर के घोल में 4 प्रतिशत चीनी है। घोल को गर्म करके वाष्प द्वारा 2 लीटर पानी उड़ा दिए जाने के बाद शेष घोल में कितने प्रतिशत चीनी है? ठीक है, अब देखिए इसके भी दो तरीके हैं। पहला तरीका तो वही है लॉन्ग वाला मेथड। सबसे पहले हम 12 लीटर का 4 परसेंट निकाल लेंगे। ठीक है, 12 लीटर का चार परसेंट पॉइंट फोर एट आता है। ठीक, अब दो लीटर जब उड़ गया तो कितना बचा? दस बचा ना। दस लीटर का फोर पॉइंट एट कितना परसेंट है? Sorry, point four eight, point four eight कितना परसेंट है? फोर पॉइंट एट परसेंट। तो ये आपका आंसर हो गया। पहला तो आपको समझ आ गया होगा। सबसे पहले हमने चीनी का परसेंटेज निकाल लिया कि 12 लीटर में चीनी कितनी थी, चीनी थी इतनी, मात्रा चीनी की पॉइंट फोर एट थी 12 लीटर में। अब 2 लीटर जब उसमें से चला गया तो 10 लीटर बचा। अब 10 लीटर में पॉइंट फोर एट कितना प्रतिशत है 10 लीटर का, वो हमने निकाल लिया, तो 4.8 प्रतिशत है। अब ये हुआ थोड़ा कॉन्सेप्ट से। अब देखिए शॉर्टकट क्या है। शॉर्टकट है आपका 12 इंटू फोर सीधा सीधा। अब 12 माइनस टू कितना आता है जरा देखिए, 4.8 ही आएगा ना, सीधा शॉर्टकट। ये भी समझिए और शॉर्टकट भी समझिए, दोनों आपको समझना है अच्छे से। चलिए अगला सवाल देखते हैं। 210 लीटर दूध तथा पानी के मिश्रण में 30 परसेंट दूध है, कितना पानी और मिलाया जाए कि मिश्रण में दूध की मात्रा 10 प्रतिशत हो जाए। चलिए ये भी मैं आपको दो तरीके से बताता हूँ। पहला तरीका देखिए, पहला तरीका क्या है कि मैं देख लूंगा कि ये 30 परसेंट जो दूध है ये आखिर है कितना, तो मैं 210 का 30 परसेंट निकाल लूंगा सबसे पहले। ठीक है, 63 लीटर। ये 30 परसेंट बराबर पहली कंडीशन में कह रहा है कि ये 63 लीटर है। ठीक है, अब अगली कंडीशन में क्या कह रहा है, ये 30 परसेंट दूध तथा पानी के मिश्रण में 30 परसेंट दूध है। अब ये क्या कह रहा है कि दूध की मात्रा 10 प्रतिशत रह जानी चाहिए, पानी मिलाना है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसी 63 को 10 परसेंट मान लेंगे हम। 10 परसेंट मान लिया मैंने 63। ठीक, तो 100 परसेंट कितना होगा, कितना हुआ? 630 लीटर। यानी इतना दूध हमने मिला, इतना पानी हमने मिला दिया कि 210 का 630 लीटर हो गया। ठीक, अब हम देख लेते हैं 630 में से 210 घटा देते हैं, कितना आता है? 420 लीटर। यानी हमने 420 लीटर पानी मिलाया। ये तो हुआ पहला मेथड। अब दूसरा मेथड देख लीजिए, शॉर्टकट। पानी की मात्रा निकालने के लिए सीधा फॉर्मूला 210 into thirty minus ten upon ten. इसमें आप समझ लीजिए, सबसे पहले हमें दूध की मात्रा जितनी भी दी हुई है वो रख लेनी है, उसके बाद कितना परसेंटेज है और बाद में कितना परसेंटेज है उसको यहाँ माइनस कर देना है, और नीचे बाद में जो परसेंटेज बन बनेगा वो नीचे हमें रख देना है। सीधा है, इसको ऐसे ही आपको सवाल को इसी तरह का स्ट्रक्चर रहेगा और इसी तरह का शॉर्टकट में आपको रख लेना है कि सीधा सीधा पहले ये और उसके बाद थर्टी में से टेन माइनस मल्टीप्लाई कर दीजिए कोष्टक में रख के, और उसके बाद नीचे ये टेन रख दीजिए। आंसर 420 ही आएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, आगे भी ऐसे ही वीडियोस इस चैनल पे आते रहेंगे। हम प्रयास करेंगे और भी अच्छे वीडियोस बनाएं और मैथ के जितने भी चैप्टर हैं सब पे हम लोग वीडियो बना रहे हैं लगातार। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अभी हम रीजनिंग, जीएस और जीएस के भी सारे सब्जेक्ट्स पे हम वीडियोस बना रहे हैं। हम और ज़्यादा इंप्रूव कर रहे हैं अपने आप को, और ज़्यादा अच्छे वीडियोस आपके लिए बनाने का प्रयास कर रहे हैं। जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएँ हैं उनके जितने भी प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं उनमें से हम क्वेश्चन उठा रहे हैं और आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं, दोनों तरीकों से, कॉन्सेप्ट से भी और शॉर्ट ट्रिक्स से भी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। और यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।